mithun chakraborty क्या भारतीय जनता पार्टी के नेता बनने जा रहे हैं? mithun chakraborty को क्या बड़ा चेहरा बनाकर पश्चिम बंगाल के राजनीति में उतारने वाली है बीजेपी? आरएसएस ने मिथुन दास से मुलाकात आखिर क्यों की, इसको लेकर राजनीतिक गलियारों में लगातार चर्चा की जा रही है। आरएसएस के प्रमुख मोहन भागवत से उनकी मुलाकात को उन्होंने आध्यात्मिक मुलाकात बताया और ये कहा उनका पुराना रिश्ता है आरएसएस प्रमुख से। लेकिन चूंकि ये सब राजनीतिक का खेल है, पश्चिम बंगाल में विधानसभा के चुनाव होने जा रहे हैं और पश्चिम बंगाल के राजनीतिक में पहले भी mithun chakraborty अपनी किस्मत को आजमा चुके हैं और आज भी एक सुपरस्टार के तौर पर समूचे पश्चिम बंगाल में mithun chakraborty को माना जाता है। इसलिए क्या बीजेपी की निगाहें mithun chakraborty पर हैं? आज हम इसी के बारे में आपको जानकारी देने जा रहे हैं। वैसे तो mithun chakraborty bjp में शामिल होंगे या नहीं, फिलहाल उन्होंने किसी भी तरह की अटकलें लगाने से मना कर दिया है। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें कि mamatbanerjee की टीएमसी का दामन mithun chakraborty पहले संभाल चुके थे। 2011 में बॉलीवुड के ख्यात अभिनेता mithun chakraborty बंगाल में सत्तारूढ़ mamatbanerjee की पार्टी से राज्यसभा सदस्य रह चुके हैं। लेकिन उसके बाद mithun chakraborty के साथ जो कुछ हुआ उसने यकीनन राजनीति के कड़वे अनुभव उनको दिए। दरअसल शारदा चिट फंड घोटाले में mithun chakraborty का नाम भी सामने आया था। mithun chakraborty शारदा कंपनी में ब्रांड एम्बेसडर थे। प्रवर्तन निदेशालय ने mithun chakraborty से पूछताछ भी की थी। इन सब घटनाक्रमों के कुछ दिन बाद mithun chakraborty ने करीब एक करोड़ बीस लाख रुपए यह कहकर लौटा दिए थे कि वो किसी के साथ फर्जीवाड़ा नहीं करना चाहते थे। mithun chakraborty के सियासी सफर पर नजर डालें तो पता चलता है कि जवानी के दिनों में वह वामपंथी से जुड़े थे। mithun chakraborty ने कई बार खुद को वामपंथी भी बताया है। वह पश्चिम बंगाल में खेल मंत्री और वरिष्ठ वामपंथी सुभाष चक्रवर्ती के काफी करीब भी माने जाते थे। ऐसे में जब mamatbanerjee के आमंत्रण पर मिथुन दा ने टीएमसी कांग्रेस का दामन थामा तो कई लोगों को काफी हैरानी भी हुई थी कि mithun chakraborty जो खुद को वामपंथी नेता के तौर पर सामने रखते थे, उन्होंने अचानक से इतना बड़ा निर्णय कैसे ले लिया।
हालांकि ऐसे बहुत सारे वामपंथी और बड़े-बड़े नेता थे जिन्होंने 2011 के विधानसभा के चुनावों के दौरान टीएमसी ज्वाइन की थी। हालांकि टीएमसी से नाता टूटे काफी टाइम हो गया है। अब क्या भारतीय जनता पार्टी के जरिए एक बार फिर से बंगाल की राजनीति में एक बड़ा चेहरा बनेंगे या फिर नहीं, इसको लेकर तरह-तरह के सवाल खड़े हो गए हैं। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही है कि पश्चिम बंगाल की राजनीति में mamatbanerjee के सामने भारतीय जनता पार्टी उतारेगी mithun chakraborty को या फिर नहीं। अब देखना दिलचस्प ये होगा कि mithun chakraborty भारतीय जनता पार्टी के नेता बन जाएंगे या फिर केवल बीजेपी के लिए करेंगे प्रचार।